नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में करीब 400 पॉइंट्स का बड़ा गिरावट देखने को मिलता है। टू परसेंट से एबव हम लोग को गिरावट निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिलता है, क्योंकि एक बड़ा न्यूज़ आता है कि इंटरेस्ट रेट हाइक हो गया है आरबीआई के द्वारा। उसकी वजह से मार्केट थोड़ा स्टन हुआ और गिरावट हम लोग को बड़ा देखने को मिलता है। तो सबसे पहले अपने मेथड को डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। एक ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज का यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। और हम लोग बाई करना कब पसंद करते हैं, निफ्टी फिफ्टी की अगर बात करें तो NIFTYBEES etf की हम लोग बात कर रहे हैं तो 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में बाई करना पसंद करते हैं या 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के बहुत ही नीचे आता है, जिस पिवट पे सपोर्ट लेता है वहाँ पे हम लोग बाई करते हैं। तो पिछले एक डेढ़ साल से हम लोग को निफ्टी फिफ्टी या मार्केट में बहुत ही बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रहा था। इसी क्रम में मार्केट करीब 18,400 तक जाता है। उसके बाद एफ I I का हम लोग को बड़ा सेलिंग मार्केट में देखने को मिलता है और डबल टॉप करीब बनाता है उसी लेवल से। एक बार 18,400 से हम लोग को गिरावट देखने को मिलता है और दूसरी बार 18,000 के लेवल से हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में गिरावट देखने को मिलता है। और अभी भी हम लोग को साइडवेज मोमेंटम निफ्टी फिफ्टी में चलते हुए दिख रहा था और इस पिवट पे फिर से हम लोग को रेजिस्टेंस देखने को मिला और नीचे फिर से गिरावट देखने को मिलता है। यहाँ पे हम लोग बात किए थे क्रिटिकल लोकेशन है, दोनों तरफ का मोमेंटम पॉसिबल है, इसलिए हम लोग को नीचे बड़ा फॉल देखने को मिलता है क्योंकि 20 के मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस था, तो इसलिए बोले तो थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हैं। यहाँ से हम लोग को नीचे की तरफ बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। अभी नीचे का पिवट करीब 16,579 पे है, लेकिन अभी हम लोग को सपोर्ट दिखेगा तब हम लोग NIFTYBEES etf को इस पिवट पे बाई करेंगे क्योंकि मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है और भी फॉल होने का। और नेक्स्ट पिवट करीब 16,057 के करीब है। तो निफ्टी फिफ्टी में आने वाले दिनों में और भी हम लोग को गिरावट होते हुए दिख सकता है। और पिछला जो बॉटम बना था निफ्टी फिफ्टी का रिसेंट टर्म्स में यहाँ पे, तो यहाँ तक फिर से हम लोग को आते हुए मार्केट 16,000 के लेवल्स तक दिख सकता है। इसलिए हम लोग को NIFTYBEES etf में भी दोस्तों कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। ऐसा नहीं कि दो परसेंट तीन परसेंट का मार्केट फॉल हो रहा है डेली और हम लोग बाई करते जा रहे हैं। लोकेशंस का वेट करते हैं। पहला 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में बोलते हैं, तो अगर इस क्रम में पहले एंट्री बना चुके हैं तो फिर से तुरंत एवरेजिंग करने का जरूरत नहीं है। 16,000 के लेवल्स पे फिर बढ़िया बाई बनेगा, यहाँ सपोर्ट लेगा तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो और भी फॉल हम लोग को होते हुए दिखेगा। मार्केट में थोड़ा बहुत और भी हम लोग को करेक्शन देखने को मिल सकता है। और मार्केट में हम लोग को बड़ी गिरावट देखने को मिलता है। 40 बेसिस पॉइंट से रेट हाइक हुआ है और 50 बेसिस पॉइंट से हम लोग को सीआरआर भी राइज होते हुए दिखा है। और अदर फैक्टर जैसे रशिया यूक्रेन का फैक्टर अदर चल ही रहा था। और इंटरेस्ट रेट हाई करने का सबसे बड़ा रीज़न है इन्फ्लेशन को टैकल करना, इसी के लिए आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है। लेकिन इसका सीधा उल्टा असर हम लोग को इकोनॉमी पे पड़ते हुए दिखेगा और आने वाले समय में हम लोग को ग्रोथ रेट में गिरावट देखने को मिल सकता है। उसका सीधा असर हम लोग को शेयर मार्केट में रिटर्न में भी देखने को मिलेगा।
और एक और दुनिया भर की सबसे ज़्यादा नज़रें जिस पे टिकी हुई है दोस्तों, फेड रिजर्व का आज डिसीजन होने वाला है, रात में क्रूशियल मीटिंग है। उसके बाद ग्लोबल मार्केट पे क्या असर होगा वो उसका भी हम लोग को आज देखने को मिल सकता है। तो फेड रिजर्व का भी आउटकम आने वाला है, उससे भी ग्लोबल मार्केट का डायरेक्शन पता चलेगा। और आज एक और क्वालिटी स्टॉक नौकरी डॉट कॉम या इन्फो एज में दोस्तों हम लोग को बड़ा गिरावट देखने को मिलता है। सिक्स परसेंट से एबव फॉल हम लोग को देखने को मिलता है, एक बड़ा सा रेड कैंडल बनते हुए दिखा है। तो पहले भी हम लोग बात किए थे कि नौकरी डॉट कॉम में लगातार हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था। इसी क्रम में हम लोग बात करते हैं एफ I I D I का सेलिंग आता है, तो एफ I I का अच्छा मार्केट में हम लोग को सेलिंग देखने को मिला और नौकरी डॉट कॉम या इन्फोएज में भी, जो कि एक शानदार डेफ्री स्टॉक है, उसमें भी लगातार हम लोग को बड़ा गिरावट देखने को मिलता है। तो इस लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए भी बोले थे, जैसे ही ट्वेंटी के मूविंग एवरेज को क्रॉस किया था हम लोग अपने वीडियो में अपडेट कर रहे थे कि नौकरी डॉट कॉम को आप लोग बाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे बाई किए होंगे तो थोड़ा बहुत हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा होगा, थोड़ा बहुत निगेटिव भी चल रहा होगा। और अगर नौकरी डॉट कॉम में ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं, इस लेवल पे भी बाई किए हुए हैं, तो तुरंत से हम लोग को एवरेजिंग करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बड़ा फॉल होते हुए हम लोग को दिखा है, तो और भी हम लोग को फॉल नौकरी डॉट कॉम या इन्फो एज में देखने को मिल सकता है। तो नेक्स्ट लोअर पिवट की बात करें तो थ्री सेवन सेवन जीरो पे हम लोग को नेक्स्ट लोअर पिवट है नौकरी डॉट कॉम या इन्फो एज में। अगर क्योंकि इस पिवट पे हम लोग को कोई खास सपोर्ट देखने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि बड़ा रेड कैंडल बना है, तो फॉलो अप कैंडल और भी हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो थर्टी सेवन हंड्रेड सेवेंटी पे अगर इस पिवट पे आता है और सपोर्ट लेने का कोशिश करेगा तो अपने वीडियो में अपडेट करेंगे। इस लेवल पे अगर बाई किए हैं तो फिर से यहाँ एवरेजिंग कर सकते हैं। बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, डिजिटल इकोनॉमी का दौर चल रहा है और डिजिटल स्टॉक में नौकरी डॉट कॉम या इन्फोएज एक लीडिंग प्लेयर है। बहुत ही ज़्यादा इसका स्टार्टअप में भी इन्वेस्टमेंट है। तो नौकरी या इन्फोएज में दोस्तों हम लोग को कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है, अभी इसमें हम लोग को वेट एंड वॉच करना है। अगर वीकली चार्ट की भी बात करें तो वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते हैं प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से तो ऊपर चल ही रहा था और इसी क्रम में हम लोग को रेजिस्टेंस भी देखने को मिलता है इस पिवट पे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था और एफ I I का हम लोग को अच्छा सेलिंग देखने को मिला। मार्केट करीब नौकरी डॉट कॉम में टेन थाउजेंड से ऊपर हम लोग को जाते हुए दिखा था, उसके बाद बड़ा सेलिंग देखने को मिल रहा है। तो नीचे हम लोग को सपोर्ट करीब थर्टी नाइन हंड्रेड इलेवन पर देखने को मिलेगा वीकली चार्ट पे। तो अभी थोड़ा बहुत वेट करना है नौकरी डॉट कॉम में, और भी फॉल होते हुए दिख सकता है और वीकली चार्ट पे 200 डेज के मूविंग एवरेज तक भी आ सकता है नौकरी डॉट कॉम या इन्फोएज, इसलिए इसमें हम लोग को वेट एंड वॉच करना है। पहले बाई कर चुके हैं तो फिलहाल हम लोग को कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है नौकरी डॉट कॉम या इन्फोएज में। और अगला स्टॉक जिसमें हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है, टाइटन की हम लोग बात कर रहे हैं। टाटा का एक शानदार स्टॉक है। राकेश झुनझुनवाला जी का भी बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट टाइटन में है। टाइटन के बारे में बात करें तो ज्वेलरी सेगमेंट का मार्केट लीडर है, तनिष्क का शोरूम इसी का होता है और ज्वेलरी और आईवीआर सेगमेंट में भी टाइटन एक मार्केट लीडर है। तो इसमें हम लोग बात कर रहे थे कि इसमें कोई बाइंग हम लोग को नहीं करना है, ट्रायंगल पैटर्न है और इसका ब्रेकआउट जिधर भी होगा पावरफुल होगा और ज़्यादा पॉसिबिलिटी हम लोग बात भी किए थे टाइटन से कि कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि वीकली चार्ट पे बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा है 200 डेज के मूविंग एवरेज से प्राइस, तो ऐसे में हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकता है, इसलिए टाइटन में हम लोग प्रॉफिट बुक करने की सलाह दिए थे। उसके बाद हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है और फिलहाल प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है डेली चार्ट पे।
लेकिन हम लोग अभी फिलहाल कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करेंगे दोस्तों, क्योंकि बहुत ही पावरफुल मोमेंटम नीचे की तरफ आ रहा है, क्योंकि ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट नीचे की तरफ है। तो यहाँ पे अगर सपोर्ट लेगा 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो और भी हम लोग को फॉल होते हुए दिखेगा। और टाइटन का नेक्स्ट लोअर पिवट करीब 2146 पे है, तो यहाँ तक हम लोग वेट कर सकते हैं। वीकली चार्ट पे भी हम लोग देखेंगे तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा है और प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी इसका हाई जा चुका था, बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी हो चुका है टाइटन। तो वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने की हम सलाह दे ही रहे थे, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल टॉप जैसा हम लोग को दिख रहा था, 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा है, तो हम लोग को अच्छा खासा करेक्शन टाइटन में नियर टर्म में देखने को मिल सकता है। इसलिए टाइटन से भी दूरी बना के अभी रखना है, तुरंत से बाइंग नहीं करना है। ऐसा नहीं कि फॉल हुआ है फोर परसेंट एट परसेंट तुरंत से हम लोग को बाई करना है। हम लोग को बहुत ही अच्छा लोकेशन मिलेगा टाइटन को बाई करने के लिए, इसलिए अभी हम लोग वेट करेंगे। और टाइटन का प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी बहुत ही ज़्यादा हाई जा चुका था दोस्तों, करीब 196 के पी पे वर्क कर रहा था, ओवर वैल्यूड स्टॉक के श्रेणी में जा चुका था। तो हम लोग बात भी किए थे कि 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा है और प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी हाई है, तो हम लोग को कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ वाला स्टॉक है, लेकिन अर्निंग विजिबिलिटी भी हम लोग को अच्छा दिखता है, इसलिए हम लोग को तो ज़रूर से बाई करना है टाइटन में, लेकिन थोड़ा बहुत हम लोग को प्रॉफिट भी बुक करना चाहिए। दस स्टॉक है तो तीन चार स्टॉक निकाल लेना चाहिए समय समय पे। तो यहाँ भी हम लोग देख रहे थे कोविड के बाद से बड़ा फॉल हम लोग को रेवेन्यू में भी देखने को मिलता है, और फिर से कोविड के बाद जैसे ही मार्केट हम लोग को खुलते हुए, इकोनॉमी खुलते हुए दिखता है, फिर से हम लोग को प्रॉफिट शूट होते हुए दिखता है। तो टाइटन बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ रखता है, अपने आप में एक मार्केट लीडर कंपनी है, तो इसमें भी हम लोग को इन्वेस्टमेंट करना है। टाटा का बैकअप है, तो बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है टाइटन। और टाइटन की अगर रिसेंट शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात किया जाए तो प्रमोटर्स के पास करीब 53 परसेंट के करीब का होल्डिंग है, जो कि अपने आप में बहुत ही बड़ा है। एफ की बात करें तो एफ ने इसमें ज़्यादा स्टेक नहीं बेचा है दोस्तों, अभी भी 18.40 परसेंट का स्टेक है। डीआईएस की बात करें तो 10.21 परसेंट का स्टेक डीआईएस के पास है। गवर्नमेंट की भी बात करें तो 0.16 परसेंट का होल्डिंग गवर्नमेंट के पास है। तो करीब 28 परसेंट के ऊपर हम लोग को F I S D S का होल्डिंग दिख रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। पब्लिक की भी बात करें तो 18 परसेंट के करीब पब्लिक का होल्डिंग है, तो बहुत ही शानदार हम लोग को टाइटन में शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिल रहा है। और अगला स्टॉक जिसमें हम लोग को लगातार गिरावट होते हुए दिख रहा है, सीडीएसएल की हम लोग बात कर रहे हैं। जो हम लोग शेयर बाई करते हैं उसको मैनेज करता है सीडीएसएल, स्टोर करता है। तो इसमें हम लोग देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ है दोस्तों, मात्र सिक्स करोड़ डीमैट अकाउंट इंडिया में खुला है और पॉपुलेशन करीब 131 करोड़ के करीब है। तो हम लोग को बहुत ही आने वाले समय में ग्रोथ देखने को मिलेगा सीडीएसएल जैसे स्टॉक्स में। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं सीडीएसएल तो बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ रखता है, ये आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर से ज़रूर होना चाहिए। और बहुत ही ज़्यादा मल्टी बैगर रिटर्न हम लोग को निकाल करके भी दिया था। कोविड के बाद से बहुत ही बड़ा एक्सटेंडेड बुल रन हम लोग को देखने को मिला है सीडीएसएल में। लेकिन हम लोग इसी क्रम में बात भी किए थे कि प्राइस 200 इसके मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा है। वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते हैं, डेली चार्ट पे भी देख सकते हैं। आप लोग कुछ मान लीजिए दस स्टॉक है तो तीन चार स्टॉक जरूर से सीडीएसएल का प्रॉफिट बुक कर लें, उसके बाद हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए भी दिख सकता है।
और 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है नीचे की तरफ, तो और भी बड़ा फॉल होते हुए दिखेगा। अभी फिलहाल पिवट के पास ही है, 1280 पे पिवट है, लेकिन इस पिवट पे सपोर्ट लेते हुए हम लोग को दिखेगा तब हम लोग कुछ एवरेज करेंगे, नहीं तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है और भी फॉल हो सकता है। और नेक्स्ट लोअर पिवट करीब 1100 के करीब भी आते हुए हम लोग को नियर टर्म में CDSL देखने को मिलेगा। तो CDSL भी बाइंग रेंज में आने वाला है दोस्तों, इसलिए इसको भी वॉच लिस्ट में रखिए, लेकिन तुरंत से बाइंग नहीं करना है। अभी बड़ा पावरफुल मोमेंटम नीचे की तरफ आ रहा है तो और भी फॉल होते हुए दिखेगा, इसलिए 1100 हमारा बेस्ट बाइंग लेवल बनेगा। जब यहाँ पे आएगा तब हम लोग अपने चैनल पे भी अपडेट करेंगे कि बाई कर लीजिए CDSL में, लेकिन फिलहाल CDSL में भी हम लोग को वेट एंड वॉच करना है। और अगर वीकली चार्ट पे भी हम लोग CDSL को देखें दोस्तों तो 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा है और स्पेस बहुत ही ज़्यादा है। ऐसे में ही हम लोग बात करते हैं, बड़े इन्वेस्टर यहाँ प्रॉफिट बुक करते हैं और रिटेलर हम लोग बाई करते हैं रिटर्न देख करके, और FII DI यहाँ पे सेलिंग करते हैं क्योंकि वो लोग नीचे से बाई करके आ रहे हैं, अपना प्रॉफिट ऊपर में बुक करते हैं और हम लोग यहाँ पे बाई करते हैं तो प्राइस नीचे आ जाता है। इसलिए हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में बाई करेंगे वीकली चार्ट पे या डेली चार्ट पे, तो हम लोग को बढ़िया एंट्री मिलेगा और लॉन्ग टर्म में अच्छा वेल्थ हम लोग क्रिएट करेंगे, कंपाउंडिंग भी फास्ट होता है। तो इसलिए हम लोग अभी CDSL में वेट करेंगे। अभी तो वीकली चार्ट पे CDSL अभी पिवट के पास है दोस्तों, तो अगर सपोर्ट लेते हुए डेली चार्ट पे हम लोग को दिखेगा तब हम लोग डेली चार्ट पे देख करके एंट्री लेंगे। वीकली चार्ट पे तो अभी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर ही चल रहा है, इसलिए थोड़ा ज़्यादा हैवी अमाउंट में हम लोग CDSL बाई नहीं करेंगे। SIP mode से इन्वेस्टमेंट करना है CDSL में, जैसे ही मौका मिलेगा वैसे। तो होप आप लोगों को कंसेप्ट समझ में आता होगा टेक्निकल एनालिसिस का और फ़ायदा भी मिल रहा होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हमारा एक फ्री Telegram group भी है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, कोई डाउट है तो वो क्लियर हो सकता है।